नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि श्रवण नक्षत्र में बृहस्पति का क्या फल होगा। मित्रों, हम श्रवण नक्षत्र के चारों चरण में बृहस्पति का क्या फल होगा इस विषय पर एक एक करके एक एक चरण की अलग अलग बात करेंगे। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति श्रवण नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति धनवान होता है। इन लोगों के पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है और ये लोग अपनी बुद्धि से, अपनी चतुराई से, चालाकी से धन कमाने वाले भी होते हैं। ये लोग चालाक होते हैं और कूटनीति से या फिर चालाकी से अपना काम बनाने वाले होते हैं। ये लोग थोड़े स्वार्थी प्रवृत्ति के भी होते हैं। किसी भी प्रकार से केवल और केवल अपना काम बनाने की कोशिश करते रहते हैं और बना भी लेते हैं। ये लोग निडर, सूरवीर स्वभाव के होते हैं, पराक्रमी होते हैं। किसी भी व्यक्ति से जल्दी से डरते नहीं हैं अथवा किसी भी परिस्थिति में, कैसे भी माहौल में निडर होकर के रहने वाले होते हैं। जीवन में बड़ी से बड़ी समस्याओं का भी निडर होकर के, निर्भीक होकर के सामना करने वाले होते हैं। यदि इन लोगों को अंदर ही अंदर डर लगता भी रहता है तो भी ये लोग अपने डर को जाहिर नहीं करते, सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चलने देते हैं कि इन लोगों को डर लग रहा है। ये लोग समाज के बड़े लोगों से संपर्क रखने वाले होते हैं। इन लोगों की पहुंच शासन प्रशासन में और राजनीति में बहुत ऊपर तक होती है। शासन प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों से या फिर राजनीतिक नेताओं से, मंत्री आदि से संपर्क रखने वाले होते हैं, या फिर ये लोग समाज के धनवान लोगों से, अमीर लोगों से संपर्क रखने वाले होते हैं। लेकिन ये लोग दूसरे लोगों के काम आने वाले नहीं होते। ये लोग केवल अपना स्वार्थ सिद्ध करने वाले होते हैं। और इन लोगों के हाथ में यदि कोई पद आ जाए, ये लोग किसी शासन प्रशासन के सरकारी किसी पद पर बैठ जाएं, तो ये लोग अपनी शक्ति का दुरुपयोग करने वाले होते हैं। किसी भी व्यक्ति का काम नहीं करते, अपने पीछे केवल लोगों को भगाते रहते हैं। जैसे बहुत सारे सरकारी बाबू आपने देखे होंगे जो सरकारी गवर्नमेंट कुछ ना कुछ काम करने वाले अधिकारी वगैरह होते हैं, तो कुछ लोगों की आदत ऐसी होती है कि वो किसी का भी काम नहीं करते, केवल अपने पीछे लोगों को भगाते रहते हैं। तो ये लोग भी वैसे ही होते हैं, किसी का काम नहीं करते हैं, बस लोगों को अपने पीछे भगाते रहते हैं और झांसा देते रहते हैं कि हाँ ठीक है कल कर देंगे, परसों कर देते हैं, और करते कभी नहीं हैं।
ये लोग धर्म के विरुद्ध आचरण करने वाले होते हैं। धार्मिक तो होते हैं, धर्म को मानने वाले होते हैं, लेकिन जैसा धर्म का नियम है उस तरह से ये लोग नहीं चलते, धर्म के ठीक विपरीत, ठीक उल्टे चलने वाले होते हैं। और कई बार गलत आचरण करने के कारण इन लोगों को नुकसान भी होता है। कभी-कभी ये लोग जल्दबाजी में या फिर क्रोध में आकर के कोई ना कोई ऐसा काम भी कर देते हैं जिस कारण से ये लोग खुद ही परेशानी में पड़ जाते हैं। ये लोग शौकीन मिजाज का कोई ना कोई नशा करने वाले होते हैं या फिर इनके जीवन में कोई ना कोई एक आदत ऐसी होती है जिस आदत को ये लोग छोड़ना चाहते हैं लेकिन छोड़ नहीं पाते। नशा करने का मतलब यही होता है, किसी चीज़ का नशा लग गया तो इसका मतलब यही है कि आप उसको छोड़ना चाह रहे हैं लेकिन आप छोड़ नहीं पाते हैं। अब नशा करने का मतलब केवल यही नहीं है कि शराब, गांजा, दारू और कुछ पिएगा तभी नशा होगा। बहुत सारी ऐसी गलत आदतें भी लोगों को लग जाती हैं जिन आदतों को लोग छोड़ना चाहते हैं लेकिन उनको छोड़ नहीं पाते। एक प्रकार से उन आदतों का नशा लग जाता है। इन लोगों को अपने जीवन में ज़्यादा स्वार्थ करना छोड़ देना चाहिए, ज़्यादा मतलबी होना छोड़ देना चाहिए और साथ ही धर्म के विरुद्ध आचरण करना भी छोड़ देना चाहिए, धर्म के साथ चलना चाहिए। और तीसरी चीज़, किसी भी प्रकार का कोई भी नशा, किसी भी प्रकार के कोई व्यसन से दूर रहना चाहिए। यदि ये तीन चीज़ें ये लोग छोड़ देंगे तो निश्चित रूप से इन लोगों की उन्नति बहुत ज़्यादा होगी, ये लोग बहुत प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले होंगे। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति श्रवण नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति प्रतिष्ठित व्यक्तित्व वाला होता है। ये लोग समाज में सम्मानित होते हैं और समाज के लोग भी इनका सम्मान करने वाले, इनका आदर करने वाले होते हैं और इनकी बात मानने वाले होते हैं। ये लोग खुद भी बहुत विनम्र स्वभाव के होते हैं और समाज के बड़े लोगों का, समाज के विद्वान बुद्धिमान लोगों का आदर करने वाले, सम्मान करने वाले होते हैं। ये लोग भाग्यशाली होते हैं। इनको अपने जीवन में किस्मत का साथ समय-समय पर मिलता रहता है और ये लोग अपने जीवन में जो भी काम करते हैं उसी काम में फेमस हो जाने वाले होते हैं। यदि ये डॉक्टर बनते हैं तो प्रसिद्ध डॉक्टर बन जाते हैं, यदि ये इंजीनियर बनते हैं तो फेमस प्रसिद्ध इंजीनियर बन जाते हैं। यानी कि जो कुछ करते हैं उसी काम में फेमस हो जाने वाले होते हैं। ये लोग वाक्पटु होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं और अपनी बातें बहुत सही ढंग से समाज में रखने वाले होते हैं।
कई बार ये लोग बहुत प्रसिद्ध प्रवक्ता, कथावाचक या फिर अच्छे भाषणकर्ता बन जाते हैं, लेकिन इन लोगों के विचार तो बहुत युवकों की तरह होते हैं, बहुत जवान लोगों की तरह इनकी बातें होती हैं, बहुत क्रांतिकारी भाषण देने वाले होते हैं, लेकिन इन लोगों के शरीर में वृद्धावस्था के लक्षण जल्दी से दिखने लगते हैं, जैसे बाल सफ़ेद होना या फिर चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ना या फिर जोड़ों में दर्द, इस तरह की चीज़ें जो वृद्धावस्था में होने वाली चीज़ें होती हैं वो इनके शरीर में जल्दी से दिखने लगती हैं। यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं कि इनके विचार तो जवानों की तरह होते हैं, लेकिन इनका शरीर वृद्ध लोगों की तरह, बूढ़े लोगों की तरह होता है। ये लोग लेखन कार्य में भी माहिर होते हैं। कई बार ये लोग कविताएं आदि लिखना बहुत पसंद करते हैं। कभी-कभी ये लोग अपने जीवन के अंत समय में, जीवन के उत्तरार्ध में किसी न किसी संस्था के संपादक या फिर लेखक आदि बन जाते हैं, अथवा ये लोग अपने जीवन के अंत समय में या फिर अपने जीवन में कभी भी कोई ना कोई पुस्तक आदि लिखने वाले होते हैं। ये लोग उदार व्यक्तित्व वाले होते हैं। समाज में सभी लोगों को साथ लेकर के चलने की कोशिश करने वाले होते हैं और बड़े दिल के होते हैं, तो समाज के जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी सहायता करने वाले होते हैं। लेकिन इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं कभी-कभी होती रहती हैं। ज़्यादातर इन लोगों को पेट से संबंधित रोग होते रहते हैं या फिर शरीर में नसों में खिंचाव के कारण शरीर में दर्द की समस्या होती है। इन लोगों का स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं होता, ठीक-ठाक हम कह सकते हैं, मध्यम स्वास्थ्य वाले होते हैं। और कभी-कभी ये लोग अति सुख की चाह रखने वाले, अति कामुक प्रवृत्ति के या फिर विलासी व्यक्तित्व वाले हम कह सकते हैं। विलासी का मतलब है कि व्यर्थ में अपना पैसा खर्च करके और अपने लिए सुख की चाह रखने वाले होते हैं। इन लोगों को अपने जीवन में एक तो विलासिता, अति सुख की चाह छोड़ देनी चाहिए और दूसरी चीज़ ये है कि अपने शरीर के प्रति, अपने स्वास्थ्य के प्रति बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। यदि ये दो चीज़ें ये लोग करते हैं तो निश्चित रूप से इन लोगों को अपने जीवन में बहुत प्रगति, उन्नति प्राप्त होगी। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति श्रवण नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सुंदर दिखने वाला होता है। ऐसे लोग आकर्षक, अच्छे दिखने वाले और एकदम राजकुमार की तरह होते हैं। इन लोगों का स्वभाव राजकुमारों जैसा होता है, कोमल स्वभाव के होते हैं और साथ ही ये लोग गुणवान, बुद्धिमान होते हैं।
ये लोग वाक्पटु होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं और अपनी बातों को समाज में बहुत सही ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग वाणी के जादूगर होते हैं, अपनी बातों से किसी भी व्यक्ति को जल्दी से कन्विंस करने वाले होते हैं। इनकी बातों में बहुत आकर्षण होता है। ये लोग अच्छे वक्ता, प्रवक्ता, भाषण करने वाले या फिर अच्छे कथावाचक बन सकते हैं। ये लोग काव्यात्मक बातचीत करने वाले होते हैं। काव्यात्मक का मतलब है कि जैसे समाज में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बात बात में कोई ना कोई शायरी बोल देते हैं या फिर बात बात में कोई ना कोई फिल्मी डायलॉग बोल देते हैं या फिर कोई फिल्म का गाना कुछ भी बोल देते हैं ऐसा। तो ये लोग भी वैसे ही होते हैं। ये लोग बात बात में किसी ना किसी प्रकार की कोई कविता, कोई शायरी, कोई डायलॉग, इस तरह की चीज़ें बोलने वाले होते हैं और बहुत इंटरेस्टिंग बातें करने वाले होते हैं। ये लोग बहुत बुद्धिमान और चतुर व्यक्तित्व के भी होते हैं। किसी भी व्यक्ति से जल्दी से प्रभावित नहीं होते और किसी भी व्यक्ति पर जल्दी से विश्वास नहीं करते। ये लोग सौ परसेंट परख करके फिर विश्वास करने वाले होते हैं। कोई भी व्यक्ति इन लोगों को जल्दी से बेवकूफ़ नहीं बना सकता और इन लोगों का विश्वास जीतना भी बहुत मुश्किल है। कोई व्यक्ति बहुत चमचागिरी करता है तब जाकर के ये लोग थोड़ा सा विश्वास करते हैं उस व्यक्ति पर। ये लोग दूसरों के गुणों को परख करके ही उस व्यक्ति को अपना बनाने वाले, उस व्यक्ति पर विश्वास करने वाले होते हैं। ये लोग धनवान होते हैं। इन लोगों के पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है और ये लोग धार्मिक स्वभाव के भी होते हैं। सामाजिक कार्यों में या फिर धार्मिक कार्यों में आगे रहने वाले होते हैं। ये लोग कई बार किसी न किसी धर्म के जानकार भी होते हैं। कोई ना कोई धार्मिक नेता आदि के संपर्क में रहने वाले भी होते हैं। धार्मिक नेता का मतलब है कि किसी धर्म के बड़े आचार्यों से संपर्क रखने वाले होते हैं। ये लोग किसी न किसी प्रकार की कोई गुप्त विद्या के जानकार भी होते हैं, जैसे कि ज्योतिष है या फिर तंत्र मंत्र आदि अन्य अन्य प्रकार की कोई ना कोई गुप्त विद्याओं के जानकार होते हैं। और ये लोग अपने जीवन में बहुत प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले होते हैं। इन लोगों को अपने जीवन में किसी भी व्यक्ति पर ज़्यादा दया नहीं करनी चाहिए और किसी भी व्यक्ति पर बहुत ज़्यादा भावुकता बस उसके प्रति बहुत ज़्यादा धन नहीं लुटाना चाहिए। यदि ये लोग अपनी भावुकता पर और अपनी दयालुता पर थोड़ा कंट्रोल रखें तो निश्चित रूप से ये लोग बहुत प्रसिद्धि, बहुत प्रगति प्राप्त करने वाले होंगे। यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति श्रवण नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सुंदर दिखने वाला, अच्छा आकर्षक दिखने वाला और मनमोहक स्वभाव का होता है। मनमोहक का मतलब है कि बहुत आकर्षक व्यक्तित्व वाला होता है।
और ये लोग बुद्धिमान होते हैं, समझदार होते हैं, सभी की बातों को सुनने वाले और समझने वाले होते हैं। और ये लोग सभी की बातों को सुन करके, समझ करके फिर अपने हिसाब से काम करने वाले होते हैं। ये लोग जीवन में अपनी बुद्धि और विद्या के माध्यम से खूब प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले होते हैं। ये लोग वाक्पटु होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं, अपनी बातों को समाज में बहुत अच्छे ढंग से रखने वाले होते हैं और ये लोग बहुत रोचक भाषण देने वाले होते हैं। इन लोगों का जो भाषण होता है, इन लोगों की जो बोलने की कला होती है, वो बहुत रोचक होती है, बहुत आकर्षक होती है। कई बार ये लोग अच्छे कथावाचक या फिर अच्छे स्पीकर बन सकते हैं। ये लोग धार्मिक स्वभाव के भी होते हैं और धर्म कर्म के कार्यों में हमेशा आगे रहने वाले होते हैं। ये लोग धनवान होते हैं, इन लोगों के पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है और ये लोग अपने पैसे को धर्म के कार्यों में या फिर सामाजिक कार्यों में लगाने वाले होते हैं। ये लोग उदार व्यक्तित्व वाले, समाज में सभी की सहायता करने वाले और सभी के साथ में खड़े रहने वाले होते हैं। इनकी जो, इनका जो जीवन साथी होता है वो भी बहुत उदार व्यक्तित्व वाला, बड़े दिल वाला होता है और इनका जो जीवन साथी होता है वो हमेशा धर्म के कार्यों में रुचि रखने वाला होता है। लेकिन ये लोग खुद थोड़ा लज्जाजनक व्यवहार करने वाले होते हैं। लज्जाजनक का मतलब है कि कभी-कभी ये लोग ऐसा कुछ काम करते हैं जिस कारण से इनके साथ में जो व्यक्ति होता है उसको थोड़ी लज्जा आती है, उसकी थोड़ी शर्म आती है। लेकिन ये लोग बहुत बुद्धिमान और गुणवान होते हैं और समाज में हमेशा ज़रूरतमंद लोगों के साथ में खड़े रहने वाले होते हैं। लेकिन ये लोग थोड़े उत्तेजित स्वभाव के होते हैं, यानी कि उग्र स्वभाव के होते हैं। कोई भी काम हो तो इनको लगता है कि अभी तुरंत हो जाए और कभी-कभी ये लोग किसी भी काम में शुरुआत तो बहुत उग्रता के साथ में, बहुत उत्तेजना के साथ में करते हैं, लेकिन बाद में धीरे-धीरे इनका जोश ठंडा पड़ जाता है। और ये लोग थोड़े असंगत स्वभाव के भी होते हैं, किसी के भी साथ में इनको ज़्यादा रहना पसंद नहीं होता। इन लोगों के जीवन में 36 वर्ष की उम्र तक अस्थिरता बनी रहती है, थोड़ी परेशानी, थोड़ा संघर्ष, स्ट्रगल बना रहता है। लेकिन 36 वर्ष की उम्र के बाद फिर इनका जीवन बहुत स्थिर हो जाता है और 36 वर्ष की उम्र के बाद फिर ये लोग अपने जीवन में बहुत उन्नति, प्रगति प्राप्त करने वाले होते हैं। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।